क्या माइनस है? ऐसा पूरा एक, हमने एक त्यारी, पे लेवल की त्यारी इसमें की है हमने उन स्थानों पर अपनी बूत समीतियां बनाई हैं, एलेक्शन इंचार्ज लगाए हैं हमने अपने फुल टाइम देने वाले विश्तारक लगाए हैं, बड़े नेताओं का टूर रखा है चाय पाणी हो रहे हैं, मंतरियों के, सीरियस नेताओं के तो उसनाते से काफी दिन से हम इस क्यारी में लगे हुए हैं और ये एक मैं कह रहा हूँ कि भई, एलेक्शन कमेटी फाइनल करती है, लेकिन उससे पहले की एक एक सर्साइज की क्या स्टेंथ है, क्या माइनस है, उनको लोग कैसे-कैसे हैं उसनाते से एक पारकरताओं के साथ बैट कर रहे हैं, जिसमें उसी लेकर एक्षक को, जिला परभारी को, वहां के जो कंडिडेट रहे हैं या विधायक हैं उनको, और उससे आगे बढ़ते वे फिर जो है, जो हमने इलेक्शन इंचार्ज लगा रखे हैं, उनसे पुल मिला के एक पार की बर्स कर रहे हैं, जिसमें मैं शिवम हूँ और मेरे संगठर मंतरी रवीन्बर राजू जी हैं और मेरे पीमो महा मंतरी, विधकाल जी, डप्र पावन सेंडी जी और मोहन को सिख जी है, एक्सरसाइज आज सुबह से चली हुई है, शाम तक चली है, तो निकाह चुनाओं में स्थानिय मुद्दे होते हैं, वहाँ ट्रीपल इंजन सरकार का मुद्दा भी हम उठाएंगे, क्योंकि केंदर में मोदी जी और आज तक नीचे तक के विशो में वो इन्वोल होते हैं, किस परकार से स्वच्छ सहर बने, क्वालिटी ओफ लीविंग कैसे वह अच्छी आजाए, और इसी तरह से राज्य सरकार मनहोर जी की यहाँ पर सरकार है, इसी तरह से नीचे भी सरकार जो है, हमने अपने पहले कार्यकार में डारेक्ट इलेक्षन किया था, चेर्मेन का, वो भी पढ़ी लिखी स्थानिय निकाय हों, जैसे मैं पंचायत मंतरी थ तो पड़ी लिखी पंचायत का प्रपोजल पहले मुझे लाने का सोभा के मिला, हमको लड़ाई भी लड़नी पड़ी सरवोच ने आयले तक, लेकिन फिर मेरे साथ-साथ नगर निकाय भी सिक्सित बने ये भी हम लेकर आए, तो उस नाते से बहुत सारी पहल हमने की, पिछ हमारे मेर जो है, वीजे ही होकर आए, तो अभी ये 48 खानों का चुनाओ अभी पाली का परिस्द का होने वाला है, इसमें 11 परिस्द हैं, बाकी पाली का हैं, उसकी त्यारी में चुटे हैं सिंबल को लेकर सब क्या हो, कुछ जाता है कि अभी तक जो एक फाइनल दिर्णे तो हमारी एलेक्शन कनेटी करती है, लेकिन अभी तक जो चर्चा में विशे है कि परिसद सारी की सारी हम सिंबल पर लडेंगे, और उनमें पारसद सिंबल पर लडें, ये जिलाईकाई उप पर छोडेंगे, और पालिका में कौन से सिंबल पर लडें, नहीं लडें, ये जिलाईकाई पर छोडेंगे, ये जिलाईकाई उप्र लड़ना चाहती है, कुछ तानों पर बहुत छोटी पालिका है, वहां उनका ये भी मतारा है कि यहां हम उस नाते से हम को अनमती दी पर छोडेंगे, अगर पालिकाई सिंबल चाहती है, तो सिंबल देंगे, इसी तरह से पालिका में पारसद और नगर परिशद में भी पारसद ये जिलाई पर छोडेंगे, जिलाई अगर कहता है कि सिंबल देना उचित है, तो सिंबल देंगे, अगर वो कहते है कि हम को बिन अभी हमारी आपस में इस वीशे पर कोई जर्चा नहीं हुगी है, एक आद बार टेलीफोर पर बात हुई है, लेकिन अभी कोई बैठ कर इस वीशे पर लड़े है, नहीं हुआ है, इस वार आमादीर पार्टी जा है, वो भी अपने आपको विकल्प के तोर पर हर्याना में इ सारी पार्टियां चुनाओ लड़ेंगी, भी रड़ेंगी. दोनों तरह से बहुत महतोपूरण है, पहला महतोपूरण है कि 19 लाक एकड़ फिट हमारे हिसे का पानी मिलना चाहिए, दूसरी महतोपूरण है कि हर्याना को जो अभी भी पानी आता है भागड़ेंग से उसको आने का एक ही चैनल है, एक अल्टरनेट चैनल वैसे भी होना चाहिए है, तो इसलिए दोनों तरह से इंपोर्टेंस है इस चैनल की, कि ये चैनल बने एक अल्टरनेट चैनल आने साव लेबल रहे, और दूसरा 19 लाक एकड़ फिट पानी उस चैनल से आ नी सकता, वो चैनल की अपनी लिमिटेशन से हैं, तो एक नए चैनल के माद्यम से लेकि लिए चैनल उससे भी बड़ा होना चाहिए, जितने पानी आना है, क्योंकि अगर कभी अल्टरनेट चैनल की आउशकता पड़े, तो हम उसका उप्योग कर सकाएं